नमस्कार, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि HSSC CET का पेपर कब होने वाला है और क्या HSSC HSSC जो सीईटी है वो भाई साहब सीईटी का पेपर HSSC lega या नेशनल जो टेस्ट एजेंसी है, भारत की जो टेस्ट एजेंसी है उसको दिया जाएगा। तो आप मेरे साथ में वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। मैं चंद्रहास CASS Classes में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज का हमारा सबसे बड़ा डाउट, आप सभी के मन में भी ये डाउट है कि सीईटी का पेपर कब तक होने वाला है। तो सीईटी का पेपर HSSC बोर्ड ने कहा है कि हम सीईटी का पेपर मार्च या अप्रैल में लेंगे। हाँ, आप सही सुन रहे हैं, अभी से तो जनवरी है और जनवरी में कोरोना का पीक आ भी जाएगा और कोरोना चला भी जाएगा। तो उसने HSSC वाले ने ये कहा कि हम भाई साहब जो HSSC CET का जो पेपर है वो सीईटी का पेपर मार्च और अप्रैल में लेने वाले हैं। बिल्कुल सही बात है। अब क्वेश्चन ये बनता है हमारे माइंड में कि HSSC का जो सीईटी का पेपर है उस सीईटी पेपर का आयोजन कौन करवाएगा? क्या HSSC करवाएगा या क्या नेशनल टेस्ट एजेंसी करवाएगा? तो क्या HSSC ने कहा है वो आप सुने। HSSC बोर्ड के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने ये कहा है कि हमारी नेशनल जो टेस्ट एजेंसी है उस नेशनल टेस्ट एजेंसी से बात चल रही है, सब चीजों के ऊपर हस्ताक्षर हो चुके हैं, लेकिन नेशनल जो टेस्ट एजेंसी है उसकी तरफ से क्लियर नहीं हो पाया है कि ये पेपर हम ही लेंगे, ये क्लियर नहीं हो पाया है या HSSC को खुद लेना पड़ेगा। HSSC के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने आगे ये भी कहा है कि वो national test agency NTA क्लियर इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि उसके पास में भारत में और भी पेपर लेने होते हैं, इसलिए वो क्लियर नहीं कर पा रहा है। और भविष्य में यदि चाहा तो HSSC जो सीईटी का पेपर है वो भाई साहब HSSC ही लेगा। और इतना बड़ा पेपर, इतने विद्यार्थी सीईटी के पेपर में बैठेंगे और HSSC CET paper lega तो मतलब दिक्कत कुछ भी हो सकती है, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। और ये पहली बार हरियाणा के अंदर सीईटी का पेपर हो रहा है, तो पहली बार तो जो चीजें होती हैं उनके अंदर थोड़ी बहुत दिक्कतें तो आती ही है। थोड़ी बहुत दिक्कत का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे, नहीं बस आप समझदार हैं, समझदार को इशारा काफी होता है। तो साथियों ये चीजें याद रखिएगा, मार्च और अप्रैल के अंदर HSSC CET का पेपर होने जा रहा है और इस सीईटी के पेपर में लगातार आप जी तोड़ मेहनत करते रहिएगा, आपका सिलेक्शन कंफर्म होगा सीईटी के पेपर में, ध्यान रखिएगा। 2022, अब की बार 2022 में नौकरी आपको पार लगानी है, ठीक है। नौकरी का सर फाड़ देना, नौकरी का सर फाड़ देना, पेपर आए तो सर में ऊपर से छेद कर देना खोपड़ी में पेपर के में, लेकिन भाई साहब पढ़ते लगातार रहना आपने। आप कुछ भी कर सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, ये तो सिर्फ पढ़ाई है और पढ़ाई तो भाई साहब आपको करनी ही पड़ेगी, तो आप कुछ भी कर सकते हैं।
ध्यान रखना, आप कमजोर मत समझें, आप किसी से कमजोर है ही नहीं, समझेंगे क्यों? आप किसी से कमजोर है ही नहीं। आप उन कामों को याद करिएगा जो सिर्फ आपने किए हैं, जो किसी के बिना सहायता के किए हैं। तो आप उन कामों को याद करिएगा जो आपने किए हैं, जिसके कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। और आत्मविश्वास आपके अंदर ऐसा होना चाहिए कि हम तो भाई साहब इस पेपर को क्लियर करके ही मानेंगे, क्लियर कर ही देंगे। तो HSSC CET आ रहा है मार्च अप्रैल में, आप तैयार रहिएगा और बहुत बेहतरीन तरीके से आप तैयारी करते रहिएगा। जय हिंद, जय हरियाणा। वीडियो को शेयर, लाइक, कमेंट और जरूर करना। धन्यवाद।